नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए डेट है बारह मई, डिस्कस करेंगे the Hindu newspaper और PIB that is press information bureau का इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। तो लीजिए गाइस स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले अगर आज पीआईबी की बात करें तो न्यूज में है IREDA that is Indian renewable energy development agency limited. ये देखिए एक पब्लिक लिमिटेड गवर्नमेंट कंपनी है और इसको स्टैब्लिश किया था as a non banking financial institution उन्नीस सौ सतासी नाइनटीन एटी सेवन में। इसका मोटो है एनर्जी फॉर एवर और ये मिनी रत्ना कंपनी अंडर इसका जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है वो आता है ministry of new renewable energy के अंडर में, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। और ये काम क्या करती है, ये फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड कराती है ऐसे जो प्रोजेक्ट या स्कीम होती है जो जनरेट करें इलेक्ट्रिसिटी या फिर एनर्जी थ्रू रिन्यूएबल सोर्सेज के द्वारा, ठीक है। और रिसेंटली न्यूज में इसी वजह इसी वजह से आई क्योंकि इसको अवार्ड दिया गया, ग्रीन ऊर्जा अवार्ड से सम्मानित किया गया by Indian chamber of commerce के द्वारा। अब देखिए ये जो I R E D है ये काम करती है ग्रीन एनर्जी से रिलेटेड जो प्रोजेक्ट होते हैं उनको फाइनेंस करने का, तो याद रखिए। नेक्स्ट अगर बात करें तो देखिए एमपी लेड स्कीम के बारे में यहाँ पे बात करेंगे हम, लेकिन देखिए चर्चा में एमएलए लेड स्कीम आई जो मिनिस्ट्री ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली। तो देखिए मिनिस्ट्री ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली वो स्टेट के द्वारा फंड दिया जाता है, जैसे एमपी लेड सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा पूरी तरह से फंडेड होती है। तो देखिए न्यूज में इसी वजह से आई है एमएलए लेड स्कीम क्योंकि रिसेंटली जो राजस्थान जो है, राजस्थान ने अपना जो फंड है एमएलए का वो दो पॉइंट पच्चीस करोड़ से बढ़ा दिया गया। तो अगर आप राजस्थान के किसी एग्जाम की तैयारी करते हो तो आपको बिल्कुल अच्छे से इस स्कीम के बारे में पता होना चाहिए। अब हम एमपी लेड के बारे में बात करते हैं। देखिए एमपी लेड न्यूज में दो हज़ार बीस में काफ़ी चर्चा में रही थी क्योंकि इसको कोविड की वजह से दो साल के लिए सस्पेंड कर दिया गया था। इसके तहत जो फंड दिया जाना था पाँच करोड़ एनुअली, ठीक है। तो इसी वजह से आपको सिविल सर्विस का जो प्रीलिम्स हुआ था उसमें भी देखने को मिला था इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो है। तो देखिए एमपी लेड जो स्कीम है ministry of parliament local area development उन्नीस सौ तिरानवे में, ठीक है, ये स्कीम जो लागू की गई डेवलपमेंट वर्क्स के लिए की गई और इनिशियली शुरुआत में मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंडर में आती थी, बाद में इसे मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक और प्रोग्राम इंप्लीमेंटेशन के अंडर में लाया गया। बहुत जरूरी पॉइंट है, याद रखना, बिल्कुल फुल्ली फंडेड है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा और जो फंड है इसके तहत जो पाँच करोड़ का नॉन लैप्सेबल है, बिल्कुल याद रखना। और देखिए इससे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं वो हम बात करते हैं। देखिए इलेक्टेड जो लोकसभा मेंबर होते हैं वो इसके तहत जो पैसा मिलता है उसको खर्च कर सकते हैं अपनी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है वहाँ पर। दूसरा देखिए जो इलेक्टेड मेंबर होते हैं राज्यसभा के वो अपना पैसा स्टेट में कहीं भी खर्च कर सकते हैं जहां से वो इलेक्टेड हैं, ठीक है। और नॉमिनेटेड मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो हैं वो अपना पैसा पूरे देश में कहीं भी इसके तहत जो फंड मिलता है कहीं भी खर्च कर सकते हैं। बहुत ज़रूरी पॉइंट्स है, बिल्कुल याद रखना। नेक्स्ट बात करें तो रिपीटेड न्यूज है, जनवरी फरवरी में काफ़ी जी सेवन चर्चा में रहा था और आज इसी वजह से चर्चा में है क्योंकि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब को इन्वाइट किया गया था और उन्होंने इन्विटेशन कैंसिल कर दिया है इसी वजह से कि भैया हम नहीं आ पाएंगे, हमारे देश में काफ़ी, हमारे देश में ही नहीं हर जगह कोविड फैला हुआ है इस वजह से, ठीक है।
<coughs> तो पता होना चाहिए जी सेवन जो है वो कनाडा फ्रांस जो देश आते हैं इसके तहत Canada France Germany Japan Italy UK US आते हैं, भारत नहीं है इसमें, ठीक है, याद रखना बिल्कुल भारत को इन्वाइट किया गया था। और देखिए इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, उन्नीस सौ पचहत्तर में इस्टेब्लिश किया गया। और देखिए इसका जो हेडक्वार्टर है वो कोई फिक्स नहीं है, बिल्कुल याद रखना। और दूसरी बात अगर जी सेवन की बात करें तो इसका कोई फॉर्मल कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है जी सेवन का। और इसके जो मेंबर के द्वारा डिसीजन लिए जाते हैं वो नॉन बाइंडिंग होते हैं। पहले ये जी एट, एक बार जी एट बन गया था जब रशिया ने इसे उन्नीस सौ सत्तानवे में ज्वाइन किया था, लेकिन दो हज़ार चौदह में रशिया को इससे बाहर निकाल दिया गया, ये कह के कि भैया आपने क्रीमिया जो रीजन पड़ता है, यूक्रेन का जो एरिया है वो हथिया लिया था रशिया ने, तो फिर से ये जी सेवन बन गया। दूसरा देखिए अगर आज इंडियन एक्सप्रेस या हिंदू की बात करें तो न्यूज में है एक केरला की जो कम्युनिस्ट आइकन है जिनकी डेथ हो गई है, एक सौ दो साल की होकर उनका देहांत हुआ है, के आर गोरी जी ने कहा गया, ठीक है। वो देखिए हमें इसीलिए जानना है क्योंकि वो फर्स्ट वुमेन लॉ ग्रेजुएट है फ्रॉम द इजावा कम्युनिटी, ठीक है, इजावा कम्युनिटी से। अब देखिए इजावा कम्युनिटी जो है ये केरला में ही होती है, तो हमें कम्युनिटी से रिलेटेड पता होना चाहिए कम्युनिटी कहाँ है, ठीक है। अगर देखिए गाइज आपका कोई भी सजेशन, कोई सुझाव है, नो डाउट आप मुझे कभी भी मेल या कमेंट कर सकते हैं। मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब के लिए have awesome.